ਕੀ ਕਰਨਾ ਜੀ, ਮਹਿੰਗਾਈ ਇੰਨੀ ਹੈਗੀ ਆ। ਦੂਸਰਾ ਅੱਗੇ ਮੌਸਮ ਖਰਾਬ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀਗਾ, ਗੜੇ ਪੈ ਗਏ ਆ। ਇੰਨੀ ਮਹਿੰਗਾਈ ਹੋਣ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਵੀ ਅਸੀਂ ਇਹ ਕਟਿੰਗ ਛੱਡਦੇ ਹਾਂ ਤੇ ਸਾਡਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੁੰਦਾ ਵਾ।
ਪਿੱਛੇ ਜਿਹੜੀ ਬਾਰਿਸ਼ ਆਈ ਆ, ਗੜੇ ਪਏ ਆ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਦਾਣੇ ਦੂਣੇ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਥੱਲੇ ਕਿਰੇ?
ਜੀ ਜੀ। ਨਹੀਂ ਜੀ, ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਨੁਕਸਾਨ ਤਾਂ ਹੋਇਆ ਲੇਕਿਨ ਇੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਹੋਇਆ ਵਾ।
थोड़ा। रहीम। मैं हूं मोहम्मद शाहिद नियाज़ और आप देख रहे हैं farming with shahid. तो मेरे मुअज़्ज़िज़ खानों, हाल ही में मेरी इस फार्मर से मुलाकात हुई तो मैंने देखा कि ये अपनी अभी गंदम पूरी तरह पुख्ता नहीं हुई थी, दाना अभी नहीं पका था, नाली भी पूरी तरह इनकी खुश्क नहीं हुई, तो उन्होंने गंदम को काटना शुरू कर दिया। तो इनसे भी गंदम के काटने का सबब पूछते हैं कि आखिर इनको क्या मजबूरी हुई कि जिसकी वजह से इन्होंने अपनी गंदम काट ली है। तो ये काफ़ी सारी पीछे इनकी गंदम है, तो अभी ये ये जो कहते हैं कि भरियाँ बनना पंजाबी में, तो भरियाँ ये बांध रहे थे, तो मेरी मुलाकात हुई इनसे, तो भी इनसे पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है इकबाल भाई?
ਵਾਲੇਕੁਮ ਸਲਾਮ ਜੀ। ਠੀਕ, ਸ਼ੁਕਰ ਅਲਹਮਦੁਲਿੱਲਾਹ, ਠੀਕ ਠਾਕ ਜੀ।
ਤੇ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਕੀ ਕਰਦੇ ਪਏ ਆ ਇਹ ਗੰਦਮ ਨੂੰ?
ਤੇ ਕੀ ਕ- ਕੀ ਕਰਨਾ ਜੀ, ਮਹਿੰਗਾਈ ਇੰਨੀ ਹੈਗੀ ਆ। ਦੂਸਰਾ ਅੱਗੇ ਮੌਸਮ ਖਰਾਬ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀਗਾ, ਗੜੇ ਪੈ ਗਏ ਆ। ਇੰਨੀ ਮਹਿੰਗਾਈ ਹੋਣ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਵੀ ਅਸੀਂ ਇਹ ਕਟਿੰਗ ਛੱਡਦੇ ਹਾਂ ਤੇ ਸਾਡਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੁੰਦਾ ਵਾ। ਦੂਸਰੀ ਗੱਲ ਇਹ ਆ, ਮਹਿੰਗਾਈ ਇੰਨੀ ਆ, ਫਸਲ ਦਾ ਖਰਚਾ, ਕਣਕ ਦਾ ਖਰਚਾ, ਲੇਕਿਨ ਪਾਣੀ ਦਾ ਖਰਚਾ, ਬੁਆਈ ਦਾ ਖਰਚਾ, ਖਾਦ ਸਪਰੇਅ ਦਾ ਖਰਚਾ, ਇਹ ਅਸੀਂ ਕਿੱਥੋਂ ਪੂਰਾ ਕਰਾਂਗੇ? ਦੂਸਰੀ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈਗੀ ਆ ਕਿ ਉੱਤੋਂ ਅੱਜ ਫਿਰ ਮੌਸਮ ਦਾ ਸੂਰਤ ਹਾਲ ਖਰਾਬ ਹੁੰਦੀ ਜਾਂਦੀ ਆ। ਅੱਗੇ ਗੜੇ ਪੈ ਗਏ, ਕਣਕ ਤਬਾਹ ਹੋ ਗਈ, ਫਸਲ ਤਬਾਹ ਹੋ ਗਈ ਹੈਗੀ ਆ। ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਦੱਸੋ ਵੀ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਕਿੱਧਰ ਨੂੰ ਜਾਈਏ, ਕਿਹੜੇ ਪਾਸੇ ਜਾਈਏ ਅਸੀਂ ਤੇ ਕੀ ਕਰੀਏ ਹੁਣ ਅਸੀਂ?
ਤੇ ਪਿੱਛੇ ਜਿਹੜੀ ਬਾਰਿਸ਼ ਆਈ ਆ, ਗੜੇ ਪਏ ਆ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਦਾਣੇ ਦੂਣੇ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਥੱਲੇ ਕਿਰੇ?
ਕੱਟੀਏ ਨਾ ਤੇ ਹੋਰ ਕੀ ਕਰੀਏ? ਜੀ ਜੀ। ਨਹੀਂ ਜੀ, ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਨੁਕਸਾਨ ਤਾਂ ਹੋਇਆ ਲੇਕਿਨ ਇੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਹੋਇਆ ਵਾ।
थोड़ा दस दस पंद्रह परसेंट होया।
ਹਾਂਜੀ।
तो इनकी बात का खुलासा ये है कि ये कहते हैं कि ऊपर से मौसम फिर ख़राब हो रहा है सतारह अठारह तारीख को, तो हम इस डर से इसको काट रहे हैं, क्या करें, मजबूरी है। अगर नहीं काटते तो हमारी पिछली छः माह की जो मेहनत है वो ज़ाया होती है। तो मेरे नाज़रीन, ए, मैं अपने देखने वालों को यही बात बावर कराऊंगा आज कि अगर आपकी भी गंदम कुछ इस स्टेज पर पुख्ता हो गई है, तो माना कि अभी पूरी तरह पुख्ता नहीं है, तो आप भी अपनी वक्फ़े वक्फ़े से, अगर आपकी गंदम कम है फिर तो कोई मसला नहीं, अगर आपकी ज़्यादा तो फिर भी आप उसको स्टेप बाय स्टेप करके ए, काट सकते हैं और अपनी इस फसल को महफूज करते हैं। तो ये देखें, आज इन्होंने ये काटने के बाद दरांती की मदद से इन्होंने काटी है, ये दरांती भी अपनी दिखा रहे हैं। तो माशाअल्लाह आज भी हमें इन पर फ़ख्र है कि हालांकि ये जो दौर है बड़ा सोल दौर है, इसमें इंसान ज़्यादा मशीनरी से काम करता है, लेकिन फिर भी आज इनके हाथ में दरांती है और ये दिखा रहे हैं, ये इनका माशाअल्लाह ये दरांती की मदद से इन्होंने काटी है। तो अल्लाह ताला से भी दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला इनकी इस गंदम में बरकत डाले और इसके खेत का विज़िट भी कराते हैं सारे का, ये इन्होंने जो काटा हुआ है। तो ये माशाअल्लाह काफ़ी गंदम है जो इन्होंने काटी है और इधर भी ये खुला एरिया है। तो जैसे जैसे ये ए, मौसम साथ देता गया तो इसको काटते जाएंगे। तो इसी के साथ हम इजाज़त चाहते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।